जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, नवरात्रि का नौ दिन बहुत ही पावन होता है और इन नौ दिनों में पूरे श्रद्धा भाव से माँ दुर्गा का पूजन किया जाता है। लेकिन यदि नवरात्रि के दौरान पीरियड आ जाए तो बहुत सी महिलाएं घबरा जाती है। उनके मन में तरह तरह के सवाल उठ जाते हैं, जैसे पीरियड में नवरात्रि का व्रत करना चाहिए या नहीं, नवरात्रि के नौ दिनों के बीच में अगर पीरियड आ जाए तो क्या करें, उपवास करें या ना करें, माता को भोग कैसे लगाएं, अखंड दीपक का क्या करें। बहुत सारे सवाल जो होते हैं वो महिलाओं के मन में आने लगते हैं और इसका समाधान उनको कहीं से भी नहीं मिल पाता। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि यदि नवरात्रि के दौरान पीरियड आ जाए तो क्या किया जाए। ऐसे में आपको कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए जिससे पूजन में पवित्रता बनी रहे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। इस साल साल 2023 में चैत नवरात्रि की शुरुआत 22 मार्च से हो रही है और जिसका समापन 30 अप्रैल को होगा। इन नौ दिनों में भक्तगण पूरे श्रद्धा भाव से माता की पूजा करते हैं। खास तौर पर महिलाएं माता की आराधना बड़े ही श्रद्धा भाव से करती हैं। तो चलिए जानते हैं पीरियड से संबंधित सवालों के जवाब। अगर आपको पहले से मालूम है कि नौ दिनों के भीतर आपका पीरियड का डेट है तो आपको पहले ही सचेत होकर नवरात्रि में कलश स्थापना नहीं करना चाहिए और न ही अखंड जोत जलानी चाहिए। यदि नवरात्रि शुरू होने से पहले ही मासिक धर्म आ जाए तो आपको नवरात्रि का उपवास नहीं करना चाहिए। यदि किसी वजह से आपने पहले ही व्रत का संकल्प ले लिया है तो आप व्रत करें, लेकिन पूजन किसी और से करवाएं। यदि पीरियड की आशंका है तो आप कलश स्थापित ना करें, जैसा कि मैंने बताया कि क्योंकि कलश स्थापना के लिए अलग नियम होते हैं, इसलिए कलश वाले स्थान को बहुत ज़्यादा पवित्र रखना पड़ता है, तो कलश स्थापना ना रखें अगर, अगर पीरियड की आशंका है तो। यदि कलश स्थापित हो चुका हो तो आपको कलश से दूरी बनाए रखनी चाहिए। यदि कलश आपसे स्पर्श हो गया हो तो इसकी पवित्रता खत्म हो जाती है, अतः कलश को बहुत ज़्यादा पवित्र स्थान पे ही स्थापित करना चाहिए ताकि घर के बाकी सदस्य वहां तक ना पहुंचे। बात आती है माता को भोग लगाने की, तो पीरियड के दौरान आपको माता के लिए भोग भी नहीं तैयार करना चाहिए। ऐसे समय में बनाया गया भोग माता द्वारा स्वीकार नहीं होता। यहाँ तक कि माता का भोग भी किसी और से ही लगवाएं।
अब बात आती है कि यदि आपने पहला व्रत रख लिया और आपको आखिर व्रत में पीरियड शुरू हो गए, तब भी आपको आखिरी व्रत रखना चाहिए और कुछ नियमों का पालन करना चाहिए, जैसे माता की तस्वीर का स्पर्श ना करें, मंदिर में प्रवेश करने से बचें, बस दूर से ही मानसिक पूजा आपको कर लेनी है। जब आपका पाँच दिन हो जाए तब आप बाल धोकर नहाएं, स्नान करें और स्वच्छ एवं साफ वस्त्र धारण करके माँ भगवती का पूजन करें। यदि आप नियमित रूप से माता को लौंग का जोड़ा नौ दिनों तक चढ़ाती हैं और पीरियड की वजह से ऐसा नहीं कर पाई हैं तो पीरियड खत्म होने के बाद एक साथ लौंग के उतने जोड़े चढ़ा दें जितने दिन आपके छूट गए हैं। यदि आप नवरात्रि के शुरू वाले दिन से ही दुर्गा सप्तशती का पाठ कर रही हैं और बीच में पीरियड आ जाए तो दुर्गा सप्तशती का पाठ कैसे करें, ये भी बहुत बड़ा सवाल होता है। तो आप अपने मोबाइल से दूर बैठकर दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकती हैं। अब सवाल आता है कि पीरियड के कितने दिनों के बाद शुद्ध हो सकते हैं। तो पीरियड के पाँच या सात दिन के बाद शुद्ध होता है आदमी। पाँच दिन हो गया तो पांचवें दिन आप बाल धोकर स्नान कर लें, या सात दिन अगर आप चाहती हैं तो सातवें दिन बाल धोकर स्नान करें और पुनः पूजा शुरू कर सकती हैं अपने। तो ये थे नवरात्रि व्रत के दौरान पीरियड से जुड़े संपूर्ण सवालों के जवाब। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.